हेलो एवरीवन, आज का कॉन्सेप्ट है, आज का टॉपिक है past adjustment. Past past adjustment का मतलब है जब पार्टनर्स ने प्रॉफिट डीड के अकॉर्डिंग नहीं डिस्ट्रीब्यूट किया, डीड में मतलब या तो कोई या तो कोई सैलरी देनी थी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना था, कोई कमीशन देना था, या प्रॉफिट रेशो के अकॉर्डिंग बांटना था, दी गई रेशो के अकॉर्डिंग बांटना था, और उन्होंने प्रॉफिट किसी और ढंग से डिस्ट्रीब्यूट कर, कर लिया, अब वो सेट करना है, that is called past adjustment. जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है एक्स एंड वाई दो पार्टनर है, उन्होंने उनकी जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है वो seven is to five. X की capital ten lakh rupees and Y की कैपिटल सेवन लाख रुपीज़, और उन्होंने डीड के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था उनका ट्वेल्व परसेंट पर ईयर, और एक्स की सैलरी थी six thousand per month, Y की सैलरी थी सिक्सटी थाउजेंड पर ईयर। और जो उनका लास्ट वाला प्रॉफिट है, लास्ट का वाला प्रॉफिट का मतलब ईयर के एंड का प्रॉफिट है, वो है फाइव लाख फोर थाउजेंड। वो इन्होंने आपस में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर लिया, और जो ऊपर दिया गया है डीड में सैलरी और इंटरेस्ट, ये भी उन्होंने कुछ सेट नहीं किया। अब आपने इनको सेट करना है, वो होता है हमारी पास्ट एडजस्टमेंट। ओके, तो इसके लिए हमने क्या करना है, एंट्री पास करनी है। एंट्री पास करने से पहले हम वर्किंग नोट में इनकी एक्चुअल अमाउंट निकालेंगे कि वाई की अमाउंट कितनी आई है और एक्स के लिए अमाउंट कितनी रहेगी। तो सबसे पहले क्योंकि कैपिटल यहाँ पे फिक्स है तो एक्स का करंट अकाउंट खोलो, वाई का खोलो और प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन। ये आपको पूरा अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ उनके अमाउंट के कॉलम आपने तैयार करनी है। X current account amount debit column credit column, Y current account debit column credit column, profit and loss appropriation account debit column and credit column. तो डियर स्टूडेंट्स, आपने सबसे पहले सबसे पहले जो भी क्वेश्चन में डीड है, डीड का मतलब जो भी सैलरी देनी है, जो भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, सबसे पहले आप वो क्रेडिट करोगे। ओके, कैसे? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उनको जाना था ट्वेल्व परसेंट, एक्स की कैपिटल कितनी थी रुपीज़ टेन लाख, टेन लाख के ऊपर बारह परसेंट एक लाख बीस हज़ार हो गया, ये क्रेडिट कर दो। ओके, ऐसे वाई का, वाई की कैपिटल सेवन लाख रुपीज़ थी, सेवन लाख के ऊपर twelve percent eighty four thousand आ गया, ये क्रेडिट कर दो। अगर कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट किया है इसका मतलब ये पार्टनर्स की इनकम है और फर्म का खर्चा है, इसीलिए ये profit and loss appropriation account में डेबिट कर दिया। फिर दूसरा उनको सैलरी देनी, सैलरी सैलरी देनी थी, सैलरी देनी थी एक्स को सिक्स थाउजेंड पर मंथ, पूरे साल की होगी सेवेंटी टू थाउजेंड, और वाई की सैलरी थी पूरे एक साल की सिक्सटी थाउजेंड, ये टोटल हो गई उनकी one lakh thirty two thousand firm का खर्चा, इसीलिए ये फर्म के profit and loss account appropriation account में डेबिट दिखाया है। और लास्ट में लास्ट में इन्होंने क्या करना था कि जो भी इनका प्रॉफिट का बैलेंस था, पूरे साल का प्रॉफिट था five lakh four thousand rupees, five lakh four thousand rupees में से एक्स का इंटरेस्ट लेस करके एक्स और वाई का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लेस करके और एक्स एंड वाई की सैलरी लेस करके जो बैलेंस था one lakh sixty eight thousand वो इन्होंने सेवन इस टू फाइव की रेशियो में आपस में डिवाइड करना था। एक्स की अमाउंट कितनी होनी थी? नाइन्टी एट थाउजेंड, वाई की सेवेंटी थाउजेंड। ओके, तो एक्स को भी ये जाना था, इसीलिए ये एक्स की कैपिटल में ट्रांसफ़र करना था, करंट अकाउंट में ट्रांसफ़र करना था, ये भी क्रेडिट कर दो सैलरी और इंटरेस्ट की तरह। और ये भी, ये वाई की अमाउंट है, वाई का नेट डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है, ये वाई के करंट अकाउंट में क्रेडिट कर दो। ओके, देखो अब वाई के करंट अकाउंट, एक्स के करंट अकाउंट में ये गया क्रेडिट, वाई के करंट अकाउंट में क्रेडिट ये हो गया। लेकिन आगे जो मेन पार्ट है इस क्वेश्चन का, जो इन्होंने क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो पूरा प्रॉफिट है पूरे साल का फाइव लाख फोर थाउजेंड, ये इन्होंने आपस में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, पूरे प्रॉफिट को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो देखो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कितना किया होगा, five lakh four thousand divide two, दो पार्टनर हैं तो डिवाइड टू। एक्स ने गलती से अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र किया था two lakh fifty two thousand, ऐसे ही वाई ने कर लिया था। ओके, तो उन्होंने क्रेडिट किया हुआ था क्योंकि वो गलत था, अब डेबिट किया उनको कि वापस लेना है उनसे, डेबिट कर दो। ओके, तो अब हमारी नेट एंट्री का टाइम आ गया। नेट एंट्री आपने कैसे पास करनी है, पहले आपने एक्स अकाउंट का देखना है, उसकी क्रेडिट साइड में क्या कुछ पर, अ, क्या कुछ उनको देना था। One lakh twenty thousand, seventy two thousand, ninety eight thousand. X को पूरे साल में पूरी अमाउंट कितनी जानी थी, दो लाख नब्बे हज़ार रुपये उसको जाना था, उसको मिलना था। लेकिन एक्चुअल में उसको कितना मिला हुआ है, उसको क्रेडिट कितना किया हुआ है गलती से, two lakh fifty two thousand. Okay, तो दो लाख नब्बे हज़ार उसको जाने थे, लेकिन उसको गए हुए हैं टू, अ, दो लाख बवंजा हज़ार, तो और कितने जाने थे, थर्टी एट थाउजेंड, दो लाख नब्बे हज़ार माइनस दो लाख बवंजा हज़ार, तो उसको और रुपीज़ कितने जाने थे, थर्टी एट थाउजेंड, इसीलिए उसके अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। यहाँ पे क्रेडिट लिखा हुआ है, इसका मतलब है अगर पार्टनर्स को कुछ भी देना है उसके अकाउंट में हम क्रेडिट लिखते हैं। ऐसे ही अब डेबिट, अ, बाई का देखो, बाई को कितने रुपीस जाने थे, forty eighty four thousand, sixty thousand, seventy thousand. By को टोटल अमाउंट कितनी, टोटल अमाउंट कितनी जानी थी, दो लाख चौदह हज़ार रुपये। दो लाख चौदह हज़ार रुपये जाने थे, लेकिन गलती से उसने ट्रांसफ़र किए हुए हैं दो लाख बवंजा हज़ार रुपया। बाई को दो लाख बवंजा हज़ार रुपया ट्रांसफ़र किया हुआ है, लेकिन करना था दो लाख चौदह हज़ार रुपया। ओके रुपीज़, तो two lakh fifty two thousand minus two lakh fourteen thousand, answer आ गया अपना thirty eight thousand. Thirty eight thousand उससे अभी वापस लेना है क्योंकि उसको ज़्यादा अमाउंट ट्रांसफ़र की हुई है। अगर किसी पार्टनर से कुछ अमाउंट लेनी है, वापस लेनी है, तो उसके अकाउंट को डेबिट करते हैं। यही हमारी जर्नल एंट्री है, जो बैलेंस आया है उसको जर्नल एंट्री में दिखाओ। अब देखो वाई का अकाउंट डेबिट है, एक्स का अकाउंट क्रेडिट है।
ओके, या आप याद रखने के लिए ऐसे इजीली याद रख सकते हो कि जो अमाउंट ज़्यादा है, जिस अमाउंट का कॉलम ज़्यादा है, जैसे क्रेडिट का जितना ज़्यादा है वो क्रेडिट लिख दिया, यहाँ पे डेबिट का जितना ज़्यादा है वो डेबिट में लिख दिया। क्लियर? तो ये हमारी जर्नल एंट्री हमने पास करनी है। कैसे? वाई का करंट अकाउंट डेबिट करना है थर्टी एट थाउजेंड से, एक्स का करंट अकाउंट डेबिट क्रेडिट करना है थर्टी एट थाउजेंड से। ये इक्वली होना चाहिए दोनों का, क्योंकि जिस पर्सन से जितने रुपीज़ ले लिए हैं दूसरे को उतने देने हैं। It's okay. तो अगर हमारे क्वेश्चन में कैपिटल फ्लक्चुएट होती, यहाँ पे ना लिखा होता कि कैपिटल फिक्स है, तो यहाँ पे हमने लिखना था Y's capital account debit to Y's Y's capital account debit to X's capital account. Okay dear students, तो नेक्स्ट वीडियो में मैंने दिखाना है क्लोजिंग कैपिटल से ओपनिंग कैपिटल किस तरह निकालते हैं, क्योंकि अगर आपके पास दिया होगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालो, और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमेशा हमारी ओपनिंग कैपिटल पे लगता है। ओके, तो आगे वाली वीडियोस देखने के लिए subscribe my this channel Commerce Classes By Nishu Madam.